नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं हूं आपका अपना अजय कुमार। दोस्तों मैं पिछले लंबे अरसे से Astrology, वास्तुशास्त्र और जेमोलॉजी की प्रैक्टिस के साथ जुड़ा हुआ हूं और आज मैं आपके साथ अपनी पहली वीडियो में बात करने जा रहा हूं Gemstones के बारे में। मैंने ये विषय दोस्तों इसलिए चुना क्योंकि मैंने ये महसूस किया है कि आम लोगों में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो Astrology के बारे में या वास्तु के बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज जो है वो रखते हैं, लेकिन जहाँ तक जेमोलॉजी का प्रश्न है इसके बारे में आम लोगों को ज़्यादा नॉलेज नहीं है। जब भी आम लोगों ने, आप लोगों ने कोई gemstone वियर करना होता है तो आप पूरी तरह से डिपेंड करते हो अपने लोकल सेलर के ऊपर। आप उसके पास जाते हो, उससे gemstone परचेज़ करते हो और उसको पहन लेते हो, लेकिन कई कारणों से आपको gemstone उतना फ़ायदा नहीं दे पाता जितना फ़ायदा आपको होना चाहिए। बहुत बार ऐसा देखने में आया है कि लोकल सेलर आपसे पैसे भी ज़्यादा ले लेता है और इस तरह से आपको डबल नुकसान जो है वो बियर करना पड़ता है। सो दोस्तों, मैं ये पूरी नॉलेज लेकर आज आपके सामने आया हूँ। मेरा मकसद ये है कि मैं आपको Gemstones के बारे में जो बेसिक नॉलेज है वो प्रोवाइड करूं ताकि आप अपने लिए एक अच्छा gemstone जो है वो परचेज़ कर सकें, जेन्युइन पैसे आपको खर्च करने पड़ें और वो gemstone आपको पूरी तरह से फ़ायदा दे। सो Gemstones के बारे में जब सबसे पहला प्रश्न कोई मुझसे करता है तो वो ये होता है कि Gemstones आखिर हैं क्या। तो मैं वहीं से दोस्तों शुरू करता हूं कि Gemstones मिनरल्स होते हैं जो बाकी मिनरल्स की तरह अर्थ के अंदर नेचुरली अकर करते हैं और इनको माइनिंग के द्वारा बाहर निकाला जाता है। कुछ एक Gemstones जो हैं वो समंदर के अंदर से भी निकाले जाते हैं, जैसे कोरल है या पर्ल है। माइनिंग के बाद ये जो Gemstones हैं इनकी कटिंग होती है, उसके बाद पॉलिशिंग होती है और फिर ये मार्केट में बिकने के लिए आते हैं। इनके ओरिजिन के बारे में दोस्तों पुराणों में एक कथा मिलती है कि एक बार राजा बलि चक्रवर्ती ने एक बहुत बड़ा यज्ञ किया था जिसमें भगवान विष्णु वामन अवतार लेकर आए थे और उन्होंने राजा बलि चक्रवर्ती से तीन पग भूमि जो है वो अपने लिए मांगी थी। राजा बलि चक्रवर्ती क्योंकि बहुत बड़े दानी थे, इसलिए उन्होंने संकल्प पूर्वक वो तीन पग धरती जो है वो वामन भगवान को देने का वचन दिया था।
तब भगवान वामन ने अपना विशाल रूप धारण करके दो पगों में उसके पास जितनी भी भूमि थी उसको नाप लिया था और राजा बलि चक्रवर्ती से पूछा था कि अब बताओ मैं अपना तीसरा पग कहाँ रखूं। तो राजा बलि चक्रवर्ती ने कहा कि भगवान आप अपना तीसरा पग मेरे सर पे रखिए। तो जैसे ही वामन भगवान ने अपना तीसरा पग राजा बलि चक्रवर्ती के सर के ऊपर रखा तो उनके पैर का भार सहन ना करते हुए राजा बलि चक्रवर्ती का शरीर जो है वो पृथ्वी के अंदर धंस गया और अनेक हिस्सों में विभाजित हो गया। राजा बलि चक्रवर्ती के शरीर के अलग-अलग हिस्सों से रत्नों की उत्पत्ति हुई, ऐसा बताया जाता है। अब दूसरा प्रश्न दोस्तों ये है कि क्या gemstones काम करते हैं या नहीं करते। कुछ लोगों को ये भी लगता है कि gemstones जस्ट डेकोरेशन के लिए होते हैं, ये काम नहीं करते। तो मैं अपने अनुभव के आधार पे आपको बताना चाहता हूं दोस्तों कि gemstones डेफिनेटली काम करते हैं। हालांकि इनकी सिलेक्शन का काम जो है वो ध्यान से करना चाहिए। अगर सही ढंग से कुंडली देखकर gemstone की सिलेक्शन की गई है तो ये हो ही नहीं सकता कि gemstone आपको फ़ायदा ना करें। अब मैं आपको इस बात का उत्तर देना चाहूँगा कि gemstones आखिर काम कैसे करते हैं। तो दोस्तों आपको पता है कि Astrology में हम जो ग्रह हैं हमारे सूरज मंडल के, उनके इंसान के ऊपर इफेक्ट को स्टडी करते हैं। तो दोस्तों हर एक प्लेनेट कॉस्मिक रेस जो है वो छोड़ता है, ये आपने साइंस में पढ़ा होगा या आप गूगल पे चेक कर सकते हैं। वो कॉस्मिक रेस जो है उनको एब्जॉर्ब करने की जो पावर है वो gemstones के अंदर रहती है। तो बाय बर्थ जिस व्यक्ति के अंदर जिस प्लेनेट की कॉस्मिक रेज का इफेक्ट कम होता है, हम उस प्लेनेट के साथ रिलेटेड gemstone को वियर करके उस कॉस्मिक इफेक्ट को बूस्ट कर सकते हैं, मायने बढ़ा सकते हैं। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि हम gemstone केवल कुंडली के हिसाब से ही डालें। कुंडली के एनालिसिस से एक अच्छा Astrologer आपको ये बता सकता है कि आपका कौन सा प्लेनेट आपके लिए अच्छे रिजल्ट ला सकता है या ला रहा है और उसको gemstone डाल के बूस्ट करने से आपको फ़ायदा हो सकता है। तो इसलिए gemstone डालने से पहले आपने अपनी कुंडली का एनालिसिस जो है वो एक अच्छे Astrologer से ज़रूर करवाना है। उसके बिना आपने gemstone वियर नहीं करना। जिन लोगों के पास अपनी कुंडली नहीं है वो भी Astrologer के पास जाएं और उनसे पूछें कि उनको कौन सा gemstone जो है वो वियर करना चाहिए। वो आपसे आपकी प्रॉब्लम पूछेगा, उससे हिसाब से आपको वो gemstone टेस्ट करने के लिए कहेगा। अगर आपको अच्छे रिजल्ट मिलते हैं तब आप gemstone जो है वो डाल सकते हैं। Gemstones के बारे में अगली बात जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो ये है कि gemstones 84 टाइप्स के, 84 किस्म के होते हैं, ऐसा Astrology की बुक्स में, gemstones की बुक्स में बताया गया है। इन 84 प्रकार के रत्नों में से 9 रत्न हैं, कुछ उपरत्न हैं जिनको सेमी प्रेशियस स्टोन्स भी कहते हैं, और बाकी सिंपल पत्थर हैं जिनको Astrology में यूज़ नहीं किया जा सकता। तो वो 9 रत्न कौन से हैं, उपरत्न कौन से हैं, इसके बारे में मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताने जा रहा हूं। तब तक के लिए मैं आपसे विदा लेता हूं। नमस्कार।